Hello friends, I T I technical zone में आपका हार्दिक स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आज का टॉपिक रहेगा कटिंग स्पीड कैलकुलेशन, जिसमें हम सीखेंगे नंबर फर्स्ट पे rpm निकालना और सेकंड में हम सीखेंगे cs यानी कटिंग स्पीड निकालना। दोनों क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, चाहे आपका आईटीआई का एग्जाम हो या फिर इंजीनियरिंग लाइन का कोई भी स्टेट गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम हो या फिर इंजीनियरिंग लाइन का कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम हो, उसके अंदर भी दोनों क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए, टाइटल में भी लिखा हुआ है कटिंग स्पीड कैलकुलेशन, जो कि दो प्रकार की मैंने आपको बताई है। नंबर फर्स्ट पे rpm और सेकंड पे हम सीखेंगे cs यानी कटिंग स्पीड निकालना। तो देखिए, सबसे पहले आपको rpm के बारे में जानना बहुत ही जरूरी है। rpm की फुल फॉर्म होती है रेवोल्यूशन पर मिनट और हिंदी में इसको बोलते हैं चक्कर प्रति मिनट। rpm जो क्या होता है प्रिय विद्यार्थियों, जैसे आपकी जो ड्रिलिंग जो मशीन होती है उसका जो स्पिंडल है काफी तेज गति से घूमता है। जब हम ड्रिल करते हैं तो घूमता है ना, जो कि एक मिनट के अंदर कितने चक्कर जो है वो ड्रिल यानी जो स्पिंडल लगाता है वो आपका rpm होता है। आजकल इस आधुनिक युग के अंदर चाहे आपकी पोर्टेबल हैंड ड्रिलिंग मशीन हो चाहे पिलर टाइप हो, उनके चक्कर भी बहुत बहुत ज़्यादा होते हैं, जैसे बारह सौ, पंद्रह सौ यानी बारह बारह हज़ार भी होते हैं किसमें, एक मिनट के अंदर, ठीक है ना। तो वो आपका क्या कहलाता है, rpm कहलाता है। तो नंबर सेकंड में हम सीखेंगे cs शॉर्टकट में बोलते हैं और इसकी cs की फुल फॉर्म होती है कटिंग स्पीड, ठीक है ना। जैसे हम किसी भी जॉब के अंदर जब हम ड्रिल करते हैं, जो कि एक मिनट के अंदर कितनी जो धातु काटता है, ठीक है ना, ड्रिल एक मिनट में कितनी धातु काटता है वो आपकी क्या होती है, कटिंग स्पीड होती है। rpm निकालना और कटिंग स्पीड निकालने के लिए कुछ टर्म्स दी गई हैं, उनको समझने की कोशिश करिए। नंबर फर्स्ट पे देखिए, यहाँ पे एन लिखा हुआ है, छोटा एन है, वो किसको दर्शाता है, वो rpm को दर्शाता है, ठीक है ना, ये याद रखना आपको। और उसके बाद में वी लिखा हुआ है, वी का मतलब क्या है, कटिंग स्पीड। पीछे दिखा लिखा हुआ देखिए M oblique M I N यानी मीटर मिनट। उसके बाद में डी लिखा हुआ है छोटा, इसका मतलब क्या है, डाया ऑफ ड्रिल। पीछे लिखा हुआ है देखिए मिलीमीटर, ठीक है ना। उसके बाद में देखिए पाई है, पाई का मान कितना होता है, थ्री पॉइंट वन फोर भी हम लिख सकते हैं या फिर हम लिख सकते हैं बाईस पॉइंट बाईस बटे सात, ये होता है पाई का मान। तो ये चार जो मैंने टर्म्स जो आपको जो कंडीशन बताई है, ये चारों की चारों फार्मूले में अप्लाई होती है। अगर ये चारों अगर आपको याद है तो ये कटिंग स्पीड निकालना और rpm निकालना काफी आसान है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है rpm निकालने का फॉर्मूला यानी उसका सूत्र। ये सूत्र प्रिय विद्यार्थियों अगर आप अच्छी तरह याद कर लेते हो तो rpm निकालना काफी इजी है, ठीक है ना। तो ये देखिए एन का मतलब क्या है, ये देखिए एन लिखा हुआ मिलेगा तो क्या मतलब इसका rpm. We का मतलब क्या है, कटिंग स्पीड, हजार ये आपका फार्मूला में रहेगा। बटे में देखिए डी का मतलब क्या है, ये देखिए यहाँ पे डाया ऑफ ड्रिल, और पाई का मतलब क्या है, थ्री पॉइंट वन फोर। ये आपको याद रखना है इतना इतना।
ठीक है ना। तो आइए आप निकालते हैं। नंबर फर्स्ट पे एक क्वेश्चन देखते हैं और कितने इजी तरीके से हम rpm निकाल सकते हैं। तो देखिए, माइल्ड स्टील की जॉब में फाइव एम चौबीस एम एम का सुराख करने के लिए rpm ज्ञात करो। तो जब भी आप क्वेश्चन पढ़ो, बड़े काफी ध्यान से आपको क्वेश्चन को पढ़ना है। देखिए rpm मिलेगा, ये देखिए यहाँ पे rpm ज्ञात करो, जबकि कटिंग स्पीड है वो तीस मीटर मिनट है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है, चौबीस क्या दिया हुआ है, ड्रिल का साइज दिया हुआ है, यानी होल यानी सुराख करने के लिए। तो आपको क्या लिखना है यहाँ पे, dia of dia of drill कितने का है, चौबीस एम एम का है, चौबीस एम एम का है, ठीक है ना। उसके बाद में देखिए यहाँ पे कटिंग स्पीड, कटिंग स्पीड कितनी दी हुई यहाँ पे लिखना आपको, कटिंग स्पीड कितनी दी हुई है, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपको ऐसे थर्टी लिख देना है, एम और मिनट, ठीक है। उसके बाद में क्या लिखना है आपको, rpm, यहाँ पे लिखना है rpm, जो कि क्या करना है हमें निकालना है, ठीक है ना। काफी इजी है। ये तीन पॉइंट लिखने के बाद में सीधा फोकस किस पे करोगे आप, आपको याद करना है, क्या करना है, rpm निकालने का सूत्र। ये क्या है, V multiply हजार बटे में D गुणा में पाई, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखिए V दिया हुआ है, V का मतलब क्या है यहाँ पे, उसमें देखिए कटिंग स्पीड, ठीक है ना। तो ये V है यहाँ पे और ये कटिंग स्पीड है, और इसमें कटिंग स्पीड कितना है, थर्टी है, तो ऐसे आपको थर्टी लिखना है। देखिए कोई मुश्किल नहीं है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे हजार लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हजार लिख देता हूँ, फिर बटे में निशान है तो ये देखिए बटा है। इसके बाद में डी देखिए, डी कहाँ पे है, देखिए डाया ऑफ ड्रिल, ठीक है ना। तो इसमें डाया ऑफ ड्रिल कितना है, तो ये दिया हुआ है चौबीस, तो यहाँ पे आपको कर देना है चौबीस, ठीक है। उसके बाद में गुना का निशान है। उसके बाद में देखिए पाई दिया हुआ है, तो पाई कितना लेंगे हम, थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है ना। तो ऐसे आपको थ्री पॉइंट वन फोर आ गया, देखिए काफी इजी है। तो ऐसे कर देना, इन दोनों के अगर मल्टीप्लाई करेंगे, गुना करेंगे, तो यह आ जाएगा आपका तीन जीरो पीछे और बटा में, ठीक है। अगर इन दोनों की अगर मल्टीप्लाई अगर हम करेंगे तो ये आ जाएगा आपका seven five point three six. काफी इजी है। इसको अगर डिवाइड करेंगे, भाग करेंगे, तो आपका आंसर आ जाएगा three nine eight R P M, ठीक है ना। तो ये देखिए काफी इजी है प्रिय विद्यार्थी, इस तरीके जैसा फार्मूला है उसी के अनुसार मैंने सेट किया है। तो आइए अब सीखते हैं cs निकालना यानी कटिंग स्पीड निकालना। तो कटिंग स्पीड का फार्मूला रहेगा आपका ये, ठीक है ना। इसको याद कर लो थोड़ा सा, कैसे कैसे सेम हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे और इसके ऊपर यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। तो एन का मतलब क्या है, देखिए rpm है, डी का मतलब क्या है, डाया ऑफ ड्रिल है, पाई का मतलब क्या है देख सकते हो थ्री पॉइंट वन फोर है, ठीक है ना, ओब्लिक हजार दिया हुआ है, कोई मुश्किल थोड़ा है इसमें। तो इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। माइल्ड स्टील की जॉब में बारह एम एम का ड्रिल करने के लिए कटिंग स्पीड याद करो, जबकि rpm चक्कर प्रति मिनट चार सौ पचास दिए हुए हैं, ठीक है ना। तो देखिए क्या याद करना है, कटिंग स्पीड याद करना है। ऐसे आपको थोड़ा दिमाग में सोच लेना है कि भी rpm निकालने हैं या फिर कटिंग स्पीड निकालनी है, ठीक है ना। तो कटिंग स्पीड निकालना है आपको, कटिंग स्पीड के लिए इस फार्मूले को आपको याद करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, डाया ऑफ ड्रिल लिखेंगे यहाँ पे, डाया ऑफ ड्रिल, ठीक है, कितने का दिया हुआ है, बारह एम एम का दिया हुआ है, तो आपको यहाँ पे करना है बारह एम एम, कोई मुश्किल थोड़ा ही है उसमें। उसके बाद में क्या करना है आपको, rpm, ठीक है ना, rpm दे रखे हैं तो आपको यहाँ पे rpm लिखना है। जो चीज दी हुई है वही मैं यहाँ पे लिख रहा हूं। तो यहाँ पे कितना दिया हुआ है, चार सौ पचास, ठीक है ना। उसके बाद में क्या है, cs यानी cutting speed, double T cutting, जो कि हमें निकालनी है, ठीक है ना। तो कैसे करना है, क्या करना है हमें, ये फार्मूला सेम आपको अप्लाई करना है। तो एन का मतलब देखिए क्या है, एन का मतलब क्या दिया हुआ है, rpm दिया हुआ है। तो rpm है क्या हमारे पास, rpm है कितने हैं, चार सौ पचास। तो आपको यहाँ पे क्या काम करना है, चार सौ पचास, कोई मुश्किल है इसमें, गुणा का निशान दिया हुआ है तो गुणा कर देते हैं। उसके बाद में देखिए डी दिया हुआ है, डी कितना दिया हुआ है, डी देखिए डाया ऑफ ये बारह का है तो बारह लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। उसके बाद में दिया हुआ है पाई, ठीक है, तो पाई कितना होता है आपका, बाईस बटे सात होता है या फिर थ्री पॉइंट वन फोर होता है, ठीक है ना। उसके बाद में एक बार इसको ऐसे कर दो। उसके बाद में क्या दिया हुआ है आपका, एक हजार दिया हुआ है ना, ऐसे कर लेते हैं। उसके बाद में जो पाई दिया उसको लिख लो यहाँ पे बाईस और बटे में क्या करना है, गुने में सात करना है। इनको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका क्या निकल जाएगा, वो निकल जाएगा, क्या निकल जाएगी, कटिंग स्पीड। तो गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, ऊपर की ऊपर चार सौ पचास, बारह और बाईस को अगर गुना करेंगे तो आपका आ जाएगा one one eight zero zero zero, ठीक है ना। अगर इसको देखिए हजार और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये सात हजार। इसको और इसको करेंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह पॉइंट वन नाइन और यहाँ पे आ जाएगा आपका मीटर मिनट, तो प्रिय विद्यार्थियों, ये कैलकुलेशन थी जो कि काफ़ी इजी है, आप आसानी से कर सकते हो। फिर भी इससे संबंधित अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट कर सकते हो। तो प्रिय विद्यार्थियों, इसके नेक्स्ट जो वीडियो हमारी रहेगी उसके अंदर आपको इंच के अंदर भी आपको बताएंगे, टेप साइज भी बताएंगे भाई टेप साइज कैसे निकाला जाता है और इंच के अंदर कैसे निकाला जाता है, ठीक है ना। तो ये दोनों क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो और ये टॉपिक आपको जरूर पसंद आएगा। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आपको जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।